दोस्तों, डेटा चाहे फोटो के फॉर्म में हो, video के फॉर्म में हो या पीडीएफ के फॉर्म में हो, अगर वो डिलीट हो जाता है और recover नहीं होता है तो बहुत दुख होता है। इस दुख का सामना मुझे भी कुछ दिन पहले करना पड़ा। पता नहीं यार किस तरीके से साउंड कर रहा है, बट हाँ एक्चुअल में ये चीज़ हुआ था। मेरे इस Memory Card में बहुत इंपॉर्टेंट डेटा था, डिलीट हो गया, यानी कि फुटेज थे, तो उसको मैंने recover कर लिया। तो मैंने सोचा चलो एक ना आपको कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं कि डेटा Recovery कब काम करेगा कब नहीं करेगा, साथ ही साथ FREE मेथड क्या है, पेड मेथड क्या है। तो इन शॉर्ट ये video बहुत ज़्यादा डिटेल में होने वाला है। किसी तरीके का भी आपके पास स्टोरेज डिवाइस है ना, आप आराम से recover कर सकते हैं। तो video बहुत इंफॉर्मेटिव होगा, यूट्यूब पे शायद से आपको नहीं मिलने वाला है ऐसा video. तो इसी बात पे लाइक कर देना यार, 1000 लाइक टारगेट है, पार करा देना, और video को पूरा अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि आखिर इन Pendrive से जो डेटा डिलीट होता है वो किस केस में आ सकता है वापस और किस केस में नहीं आ सकता, वो पहले आप जान लो। वैसे अगर आपको जल्दी है जानना है कि नहीं भैया हमें बता दो यार, तो स्किप कर लो यार, इस पार्ट में देख लो, बट ये वाला इन्फॉर्मेशन आपके पास रहेगा ना तो बहुत काम आएगा। तो देखो यार, कोई भी Pendrive होता है ना, लेट सपोज ये बत्तीस जीबी का Pendrive है और इससे कुछ भी डेटा डिलीट होता है तो वो recover कैसे होता है वो पहले जानते हैं। तो बत्तीस जीबी का जो Pendrive होता है ना, उसको छोटे छोटे क्लस्टर्स में आप बांट लो, और उसके बाद क्या है, लेट सपोज आपका आठ जीबी का डेटा है और उसमें से कोई भी डेटा अगर डिलीट होता है तो क्या होता है ना, इन क्लस्टर से वो डेटा का जो फाइल है वो केवल आपको नहीं दिखता है, बट एक्चुअल में उसके Files छोटे-छोटे रहते हैं उसके अंदर, और उसी से आप चाहो तो recover कर सकते हैं। अब recover किस केस में नहीं होगा, लेट सपोज आपने डिलीट किया कोई फाइल और उस पर ओवरराइट कर दिया तो वो क्लस्टर मोस्ट प्रोबेबली भर सकता है, तो उस केस में ना आपका जो डेटा है वो recover करने में मुश्किल आ सकती है, बहुत दिक्कत भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो अगर आपके पास समय है, आप डायरेक्टली डिलीट कर दिए हो गलती से, और समय रहते हुए अगर आप recover कर रहे हैं, अगर आपने ओवरराइट नहीं किया उस फाइल को, तो काफी सही से ये चीज हो जाएगा। अब चलो मैं आपको बता देता हूं कुछ FREE मेथड। तो देखो यार, सबसे आसान होता है कोई भी फाइल डिलीट हुआ, रिसाइकल बिन में जाओ और वहां से recover कर लो, बहुत आसान तरीका है एंड I hope आप में से काफी लोग जानते होंगे। बट अब इसके बाद का क्या मेथड है, लेट सपोज आपका कोई ड्राइव या फिर कोई इस तरीके का फिजिकल स्टोरेज डिवाइस है परमानेंटली डिलीट हो गया तो कैसे करना होगा, तो उसके बारे में पहले मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले एक Pendrive को हम इंसर्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा थर्टी टू जीबी वाला ही Pendrive है, और इसको अगर मैं ओपन करके दिखाऊं तो कुछ Videos हैं, कुछ फोटोज हैं, इसके अलावा कुछ ऑडियोज भी इसके अंदर है जो कि आप देख सकते हैं। और इसको मैं ओपन करके भी आपको दिखा देता हूं तो आप क्या आपको आइडिया लग जाए। तो एक लोगो था मेरा, एक छोटा सा video है जो कि आप देख सकते हैं। अब इन सारे चीजों को ना मैं पहले आपको डिलीट करके दिखाता हूं, और नॉर्मल डिलीट नहीं, मैं डायरेक्टली कंट्रोल मतलब जो शिफ्ट डिलीट होता है ना, डायरेक्ट जो परमानेंट डिलीट होता है वो करके दिखाता हूं। और आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं हमने फाइनली इस फाइल को डिलीट कर दिया। यहाँ पर मेरे Pendrive में कोई भी फाइल नहीं बचा हुआ है। और इसी चीज़ को अगर मैं आपको दिखाऊं अपने रिसाइकल बिन में ले जा करके, तो अगेन आप क्लियरली देख सकते हैं कोई भी फाइल नहीं है। अब इन Files को अगर आप recover करते हैं तो आप कर सकते हैं, बस वही चीज़ है, इस पर ओवरराइट मत कर देना कुछ चीज़, अदरवाइज Recovery थोड़ी मुश्किल हो जाएगी।
तो इस चीज़ को recover करने के लिए दोस्तों आप वंडरशेयर की तरफ से जो सॉफ्टवेयर आता है recoverit, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं FREE वाला पहले आपको दिखाता हूं, जिसके अंदर आप 100 एमबी तक चाहो तो recover कर सकते हैं। तो अगर आपका डेटा 100 एमबी के आसपास का नीचे का है तो आप आराम से इसके थ्रू recover कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो, इसके बाद जैसे ही डाउनलोड होता है ओपन करो और उसके बाद इंस्टॉल कर लो, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सारे प्रोसेस को फॉलो करने के बाद ये इंस्टॉल हो जाता है। तो इंस्टॉलेशन हो जाने के बाद दोस्तों इसको आप चाहो तो स्टार्ट कर सकते हैं। अब हमारा Pendrive तो पहले से लगा हुआ है, अगर आपने नहीं लगाया लगा लेना और उसके बाद इसको स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के बाद आप देख सकते हैं आपको दिखा दिया जाएगा कि आप 100 एमबी तक अपने डेटा को recover कर सकते हैं। वैसे अगर उसके ऊपर आपको recover करना है तो डेफिनेटली वो भी मैं आपको बताता हूं थोड़ी देर में। अब चलो इसको हम क्लिक करते हैं। तो क्लिक करने के बाद ये स्कैन करना स्टार्ट करेगा। अब यहां पर से आप देख सकते हैं डायरेक्टली इसने स्कैन कर दिया और सारा डेटा दिखा दिया। आप चाहो तो पॉज भी कर सकते हैं यहीं पर अगर आपको दिख जाता है, अदरवाइज इस पूरा प्रोसेस को होने दो। तो थोड़ा टाइम वेट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा स्कैन जो प्रोसेस है ना वो पूरा कंप्लीट हो गया है और यहां पर से आप क्लियरली देख सकते हैं 20 Files इसने फाइंड कर दिया। अब आपको स्टार्ट में याद होगा शायद 4 या 5 Files थे, बट इसने 20 Files कहां से लेके आया, तो इसके पहले भी यहाँ पर कुछ Files हमने डिलीट किया था, वो भी यहाँ पर से लिस्ट आउट होके आ गया है। तो यहाँ पर से डायरेक्टली मैं आपको दिखाता हूँ, तो जो जो हमने लोगो यहाँ पर रखा था वो यहाँ पर से दिख रहा है, इसको भी recover हम करने वाले हैं। इसके अलावा एक थंबनेल भी था जो डिलीट कर दिया था मैंने, उसको भी हम recover करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर से जो एक video था ना वो भी हम recover करने वाले हैं। तो इन शॉर्ट आपको जो जो डेटा recover करना है वो यहाँ पर से आप क्लियरली क्लिक करके उसका प्रीव्यू देख सकते हैं और उसके बाद अपना जो भी recover करने का प्रोसेस है ना उसको स्टार्ट कर सकते हैं। बट लेट सपोज यहाँ पर से दोस्तों आपका 100 एमबी से कम है, जैसे हमारे केस में है 20 एमबी, तो यहाँ पर से हम recover पे क्लिक करेंगे। वैसे यहाँ पर से आपको ये भी बताया जाएगा कि 100 एमबी से आप 20 एमबी यूज करने वाले हो, तो हम करेंगे यार, क्योंकि FREE वाला भी दिखाना जरूरी है, तो हम recover पे क्लिक करेंगे। अदरवाइज अगर ज्यादा रहेगा तो परचेज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर से दोस्तों recover पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपसे बोला जाएगा कि किस पाथ पे आप recover करने वाले हो। तो यहाँ पर से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, हम यहाँ पर से सी ड्राइव सेलेक्ट कर लेते हैं और एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं ताकि ना आपको सुविधा हो देखने में। इसी तरीके से आप भी करना, मैं रिकमेंड यही करूंगा। तो न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं दोस्तों और यही वाला फोल्डर के अंदर यहाँ पर से हम क्लिक करके ओके करते हैं। आप देख सकते हैं विद इन फ्यू मिनट्स या विद इन सेकेंड्स जैसा आपका लैपटॉप का कॉन्फ़िगरेशन होगा ये recover करके ला के दे दिया है। तो यहाँ पर से अगर मैं इसको ओपन करके आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं थंबनेल आ चुका है। इसके अलावा जो video थे वो भी हमारे recover होके आ चुके हैं और ये सारा recover मैंने कस्टम फोल्डर पे किया है जो कि आप देख सकते हैं सी ड्राइव के अंदर जाके हुआ है। तो हमारा Pendrive में अभी भी कोई फाइल हमें नहीं दिख रहा है। तो इस तरीके से आप recover करके अपने Files को अपने Pendrive में वापस से डाल सकते हैं। तो इसी तरीके से दोस्तों ये recoverit सॉफ्टवेयर काम करता है। अगर आपको ट्राई करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिलेगा, जरूर देखना। अब दोस्तों अगर आपका लार्ज डेटा है, जैसे कि हमारे केस में लगभग 8-9 जीबी के आसपास का डेटा था, तो हमने उसको recover किया था।
लेकिन उसके लिए हमें पेड प्लान लेना पड़ा था। तो पेड प्लान का सीन यही है कि आपको अलग अलग प्लान्स मिलते हैं, रिक्वायरमेंट आपकी जैसी है वैसे ले सकते हो। अगर आप एजुकेशनल पर्पस के लिए लेते हैं तो बहुत कम प्राइस में मिलता है। तो ये सारे आप अपने अकॉर्डिंग देखना। हमने यहाँ पर एक की परचेस कर लिया था जिसको हमने नोटपैड में सेव करके रख लिया है। तो इसको एक्टिवेट कैसे करना है जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको साइन इन कर लेना है अपने अकाउंट से, या अगर आपने क्रिएट नहीं किया तो कर लेना। और उसके बाद यहाँ पर रिडीम का एक ऑप्शन मिलता है, वहां पर जा करके दोस्तों आप वो जो सीरियल की आपको मिला है ना उसको पेस्ट कर दोगे तो आपका ये एक्टिवेट हो जाता है। तो एक बार जब आपने सीरियल की एक्टिवेट कर लिया जिस भी अकाउंट पे, उसी अकाउंट से आपको दोबारा से साइन इन करना है सॉफ्टवेयर के अंदर। तो यहाँ पर से दोस्तों आप देख सकते हैं मैं साइन इन कर रहा हूं और आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं जो FREE वाला सिंबल था वो हट गया, क्योंकि मैंने जो पेड वाला प्लान है ना उसके थ्रू अपग्रेड कर दिया। अब मुझे अनलिमिटेड एक्सेस मिल गया है, मैं आराम से चाहूँ तो उस पीरियड के दौरान सारे डेटा को recover कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे जो Pendrive है उसके अंदर अभी फिलहाल लगभग साढ़े आठ सौ एमबी का फाइल है। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, परमानेंटली डिलीट कर रहा हूँ, जो कि आप देख सकते हैं। अब इस फाइल को भी मैं चाहूँ तो आराम से recover कर सकता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों ये वाला जो सॉफ्टवेयर है इसको हम बैक कर लेते हैं और यहाँ पर से इसको बैक करने के बाद दोबारा से स्कैन करेंगे। जैसे ही सारा स्कैन प्रोसेस कंप्लीट होता है तो आप क्लियरली देख सकते हैं सारा चीज़ यहाँ पर से दिख रहा है आपको। अब यहाँ पर सीन क्या है कि जो जो हमने video फुटेज डिलीट किया था उसके जो भी सिंबल बनते हैं ना, जनरली आप डीएसएलआर से रिकॉर्डिंग करोगे तो थोड़ा बड़ा बड़ा फाइल बन जाता है, तो वो सारे यहाँ पर लिस्ट आउट होके आ गए हैं। इनको मैं प्रीव्यू भी कर सकता हूँ recover करने से पहले, तो ये भी बहुत सही चीज़ है। और इसको सारे को सेलेक्ट करके यहाँ पर से recover पे हम क्लिक करेंगे तो हमसे पूछा जाएगा पाथ। अब अगर आपने FREE वाला यूज़ किया था तो आपसे बाय का भी ऑप्शन आया था, बट हमने पेड वाला यूज़ किया। तो अभी फिलहाल दोस्तों आप देख सकते हैं हमने एक फोल्डर क्रिएट कर लिया है नंबर टू के नाम से, ताकि ना मुझे आइडिया लगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से डायरेक्टली मैं ओके पे क्लिक करूंगा विद इन फ्यू मिनट्स, मतलब ये बहुत ही जल्दी recover कर देता है। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा ये वाला फाइल भी recover हो चुका है, जो कि मतलब हंड्रेड एमबी से ज़्यादा था, बड़ा फाइल था। और इसी तरीके से मैंने recover किया था अपने इस वाले SD Card से। तो अगर आपको भी मतलब ज़रूरत है तो डेफिनेटली आप पेड वाला प्लान भी ले सकते हैं और आप दिमाग भी लगा सकते हैं वैसे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से आप देख सकते हो जो मेरा सी ड्राइव के अंदर जो फाइल अभी फिलहाल recover होके आया था उसको मैं अपने Pendrive पे आराम से पेस्ट कर सकता हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपका डेटा ज़्यादा है तो आप पेड वाला वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका जो भी यूज़ केस सिनेरियो है। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जरूर ट्राई कीजिएगा। और मैंने इस video में आपको सारा एक्सप्लेनेशन दे दिया है कि काम कब करेगा कब नहीं करेगा, क्या क्या सावधानी रखनी है। तो एक चीज मैं यही बोलूंगा कि कभी भी आपका डेटा डिलीट होता है, जैसे हमारे केस में बहुत इंपॉर्टेंट फाइल था डिलीट हो गया, तो यार ठीक है यार डिलीट हो गया कोई बात नहीं है, गलती से होता है, बट समय रहते हुए यानी कि आपको कोई भी फाइल उस पर ओवरराइट नहीं करना है। ओवरराइट नहीं करोगे तो काफ़ी आसानी से आप recover कर सकते हैं, लेकिन ओवरराइट कर दिया तो मुश्किल ज़्यादा हो जाती है और फिर दिक्कत आ सकती है। तो I hope मैंने आपको सारा एक्सप्लेनेशन दे दिया है। अब अगर आपके मन में कोई भी डाउट है भैया कमेंट करना, सारे लिंक्स आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने यूज़ किया हो गया है काम आपका तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। ये video अच्छा लगा होगा लाइक करना यार, 1000 लाइक टारगेट था, ज़्यादा नहीं था। अब तो यार बहुत सारे Videos भी आने वाले हैं, तो उसके लिए अगर आपको Computer रिलेटेड Videos देखना पसंद है, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट video में। Thanks lot for watching.